हाय एवरीवन, आज हम INDEX and MATCH function को कंबाइन करके यूज़ करते हैं। सो मैं यहाँ पर लेती हूँ नेम्स, उनकी हाइट जो हमारे पास कुछ स्टूडेंट्स हैं, एंड देन वेट। हमारे पास नेम्स हम लेते हैं रूबी, जैनी, सैमी एंड सूर्या। हमारे पास जो रूबी की हाइट है वो हम कहते हैं फाइव फाइव है, जैनी की हाइट हमारे पास फाइव फोर है, सेमी की हाइट हमारे पास फाइव टू है एंड सूर्या की हाइट हमारे पास फाइव वन है। हमारे पास जो वेट है fifty three, forty nine and fifty five and Surya का वेट फिफ्टी फोर। देन हम INDEX and MATCH function को कंबाइन करने लगे हैं। सो हम देखते हैं कि हमारे पास सेमी की हाइट आ जाया करे। हम ऐसा फंक्शन लिखें कि सेमी की हाइट आ जाया करे। सो हम लिखते हैं is equal to index. So हम इंडेक्स पे क्लिक करेंगे, हमें एक अरे चाहिए, हम एक अरे को सिलेक्ट करते हैं। ये हमारे पास अरे है A two to C five. Then हम कहते हैं हम जो match है, match हमें पोजीशन बताता है, वो कहते हैं लुकअप वैल्यू। हम कहते हैं हमें सेमी की चाहिए। सो लुकअप अरे हमारे पास जो नेम्स हैं उनको सिलेक्ट करेंगे कि सेमी का नेम्स किस अरे में आता था। देन हम कहते हैं exact match, हम ज़ीरो को क्लिक करेंगे। देन हम कहते हैं कॉमा, देन match, हमें लुकअप वैल्यू चाहिए सेमी की हाइट। सो हम हाइट पर क्लिक करते हैं। देन हमें इसके लिए अरे चाहिए। सो अरे हमारे पास ऊपर वाला है जिसमें हाइट आएगा, हम ऊपर वाले अरे को सिलेक्ट करेंगे, रो को। हम कहते हैं exact match ज़ीरो को क्लिक करेंगे। हमने क्या देखा, इंडेक्स हमने देखा, हमने एक अरे दिया था। देन हम कहते हैं match करें सेमी को, हमने सेमी वाला जो कॉलम था उस पर क्लिक किया था। देन हम कहते हैं हाइट उसकी match करें, देन हम हाइट वाली रो को सिलेक्ट किया था। तो हमारे पास अब हम इसको एंटर करते हैं और हमारे पास सेमी की हाइट आ गया है फाइव टू। सेमी की हाइट हमारे पास फाइव टू है, सो हमारे पास ये आ गया है फाइव टू। अब हम कहते हैं एक हम ऐसा फंक्शन जनरेट करते हैं कि हम यहाँ पर जितने नेम्स हैं ये डालें तो हमारे पास उनका हम जाएंगे डेटा वैलिडेशन। डेटा वैलिडेशन पे हम कहते हैं लिस्ट अलाउ हो जाए। लिस्ट अलाउ पे सोर्स पर हम जाएंगे, हम इसको एक अरे देते हैं कि हमारे पास ये नेम्स हमारे पास आ जाया करें। हम ओके पर क्लिक करते हैं, हमारे पास ये एक बटन बन गया है, इस पर हम क्लिक करते हैं तो हमारे पास ये नेम्स आ गए हैं। हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं सूर्या पर, तो हमारे पास सूर्या की हाइट आ गई है फाइव वन। सो अगर हमारे पास फाइव वन है, अगर हम इस पर क्लिक करें तो हमारे पास रूबी की हाइट आ गई है फाइव फाइव। सो ये हमने जनरेट किया है। हम ऊपर गए थे डेटा पर, डेटा पर जाके डेटा वैलिडेशन पर जाना है, लिस्ट अलाउ करनी है, देन सोर्स देना है। अब हम चाहते हैं हमारे पास जैनी का वेट आ जाए। हम क्या करेंगे, इज़ इक्वल टू इंडेक्स, और हम कहते हैं कि हमारे पास ये एक अरे है, देन हम कहते हैं और मैच, हम कहते हैं मैच करें, लुकअप वैल्यू हमारे पास है जेनी, और हम कहते हैं जेनी की अरे क्या है, ये जो नेम्स हैं कॉलम नेम वाला कॉलम आ जाएगा। देन हम कहते हैं ज़ीरो के एग्जैक्ट मैच करें, हम फिर कहते हैं कॉमा एंड देन मैच, और हमें लुकअप वैल्यू चाहिए उसका वेट, जेनी का वेट चाहिए, सो हम वेट पर क्लिक करते हैं। और देन हमें चाहिए इसका लुकअप अरे, सो इसका ये रो सिलेक्ट करेंगे हमारे पास जिसमें वेट आता है। देन हम कहते हैं एग्जैक्ट मैच, हम ज़ीरो पे क्लिक करेंगे, हमारे पास ये जो फंक्शन हमने लिखा है हम देखते हैं हमारे पास इंडेक्स हमने लिखा था कि एक अरे दी है, देन हमने लिखा मैच लुकअप वैल्यू हमने जेनी दिया था, देन हमने सेकंड वाले मैच पे हमने इसका वेट दिया था, सो जेनी का वेट हमारे पास आ गया है 49। अगर आप देखें तो ऊपर भी जेनी का वेट 49 था। इस पर भी हम कहते हैं हमें लिस्ट अलाउ कर दे कि हमारे पास जो नेम्स हैं वो हमें उनका वेट मिल जाए। हम डेटा वैलिडेशन पर जाएंगे, यहाँ पर हम कहेंगे हमें लिस्ट अलाउ हो जाए, हम लिस्ट पर क्लिक करेंगे, सोर्स पर हम जाएंगे और हम इन नेम्स पर को सिलेक्ट करते हैं, ओके पर क्लिक करेंगे और हमारे पास ये बटन आ गया है, इस पर ये सारे नेम्स हैं। अगर हम सेमी पे क्लिक करते हैं तो सेमी का वेट 55 हमें शो हो रहा है। अगर हम इस पर जाएं तो हमारे पास रूबी का वेट 53 शो हो रहा है। सो, आ, हम इस तरह से इसको अलाउ कर सकते हैं। अगर हम इस पर क्लिक करें तो हमें फार्मूला शो हो जाता है। इंडेक्स पर हमने अरे दिया था, मैच पे हमें लुकअप वैल्यू एंड अरे चाहिए, देन हम मैच पे lookup value and then array. Ruby वाले फार्मूला पर क्लिक करें तो हमारे पास इंडेक्स था, देन हम, हमने मैच हाइट की थी और देन हमने डेटा वैलिडेशन पर जाके उनके नेम्स अलाउ कर सकते हैं। सो हम देखते हैं आज हमने इस वीडियो में क्या सीखा। हम देखते हैं is equal to index, index पे हमें एक अरे चाहिए, देन हमें मैच पर हमें एक लुकअप वैल्यू चाहिए होती है। लुकअप वैल्यू जिस जो हम कॉलम में लेते हैं पहले लुकअप वैल्यू, देन हम कहते हैं कि हमारे पास इसकी पोजीशन आ जाए, देन हमें लुकअप अरे, लुकअप अरे के बाद हम कहते हैं पोजीशन हमें मिल जाए, सो हम कहेंगे ज़ीरो को पर हम क्लिक करते हैं, देन, देन हम कहते हैं मैच, हमारे पास एक lookup value, lookup value, then हमें चाहिए होती है एक अरे एंड देन हमें एग्जैक्ट मैच करें। लुकअप वैल्यू के बाद हमें चाहिए एक अरे एंड देन हम कहते हैं ज़ीरो को सिलेक्ट करते हैं एग्जैक्ट मैच और हम इसको एंटर कर देते हैं, तो हमारे पास जो हमें चाहिए होता है वो हमें मिल जाता है। जबकि मैच फंक्शन पोजीशन बताता है और जो इंडेक्स है वो हमें रो बाय कॉलम कोई भी डेटा में से वैल्यू रिटर्न करता है, where X zero is exact match. So thank you so much.